वॉलिवुड में अदाकारी का जल्वा दिखाने के बाद जानवी कपूर तेलगू फिल्म इंडस्ट्री में अपने पैर समाने की कोशिस कर रही है। जूनियर एंटियार के बाद जानवी कपूर अपने दूसरे तेलगू प्रोजेक्ट को लेकर लाइमलाइट में बनी हुई है जीहां ऐसी खबरे सोचल मीडिया पर बीते दिनों वाइरल हुई थी कि जानवी कपूर अब रामचरन के साथ स्क्रीन शेयर करती नजर आएंगी लेकिन अब इन खबरों की सच्चाई जानवी कपूर के पिता बोनी कपूर ने बता दी है बोनी कपूर ने अपने latest interview में जानवी और रामचरन के project पर अपना reaction दिया है बोनी कपूर ने हाल ही में media को एक interview दिया है जहां बोनी कपूर ने बताया कि जानवी कपूर जल्द ही डिरेक्टर बुच्ची बाबू सना की फिल्म में रामचरन के साथ नज़र आएंगी जानवी कपूर के नए तेलगू प्रोजेक्ट को लेकर बोनी कपूर ने कहा मेरी बेटी जूनियर NTR के साथ पहले ही फिल्म शूट कर चुकी है उसे यहां सेट पर बताया हर एक दिन पसंद आ रहा है जल्धिवा रामचरन के साथ फिल्म शुरू करेगी यह दोनों लड़की बहुत अच्छा कर रहे है बोनी कपूर ने अपने इंटर्वियो में बताया वो जानवी कपूर बहुत सारी तेलगू फिल्में देख रही है वन के साथ काम करके खुसकिस्मत महसूस कर रही है उम्मीद करते हैं कि यह फिल्में काम करे और उसे जानवी को और काम मिले वह जल्द ही सूरिया के साथ भी काम करेंगी मेरी पतनी श्री देवी ने कई भासाओं में काम किया उम्मीद करता हूँ मेरी बेटी भी वैसा ही करे पतादी जानवी कपूर का पहला तेलगू प्रोजेक्ट जूनियर एंटी आर के साथ है जिसका नाम देवरा है इंडिया 24 इंटु 7 लाइब टीवी के लिए डेक्स रिपोर्ट